Welcome back to the dear student to the Excellent Career Point coaching centre Bhalki. अब हम पासिंग तो पैकेज देख चुके हैं, अब आइए आगे बढ़ते हैं स्कोरिंग की तरफ से। तो स्कोरिंग का ये जो वीडियो है बहुत ही इंटरेस्टिंग है, आप इसको लास्ट तक देखिए ताकि आपका स्कोरिंग साइंस के अंदर बहुत अच्छे तरीके से हो सके। तो आइए इसको देखते हैं। तो सबसे पहले जो फर्स्ट चैप्टर है इलेक्ट्रिसिटी, ये सेवन मार्क्स का आ रहा है। तो इसके अंदर आपको जो थर्ड क्वेश्चन है, on what factor does the resistance of a conductor depends, आपको ये चारों के नाम लिखना है ए बी सी डी। ये दो मार्क्स के लिए आ सकता है। आपको सिर्फ वही क्वेश्चन पढ़ना है जिसके ऊपर ई एक्स एम दिया गया है, यानी एग्ज़ाम के लिए यही यही क्वेश्चन आपको पढ़ना है, बाकी के आपको पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो state Joule's law of heating, वो वो पूछ सकता है आपको। नेक्स्ट जो नेक्स्ट जो सेकंड चैप्टर है light reflection and refraction, seven marks के लिए है। इसके अंदर जो इम्पोर्टेंट जो क्वेश्चन है स्टेट्स लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन, वो आपको दो बताने हैं, एंगल ऑफ इंसिडेंस किस तरह से होता है और इंसिडेंट रे और वो एक ही प्लेन में किस तरह से होते हैं वो बताना है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है स्टेट लॉज ऑफ रिफ्रैक्शन, यही इसी का और दूसरा नाम क्या है बोले तो state Snell's law of refraction आपको बोल सकता है घूम फिरा कर। तो दोनों का मतलब एक ही है। ये दो मार्क्स के लिए क्वेश्चन है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आपको इसको हंड्रेड परसेंट प्रैक्टिस कर कर ही जाना है। फिर नेक्स्ट आपको डिफ्रेंशिएशन पूछ सकता है, रियल इमेज और वर्चुअल इमेज में दो डायग्राम उतारिए, इन दोनों के तीन तीन से चार पॉइंट लिख दीजिए, आप इजीली तीन मार्क्स आप में स्कोर कर सकते हैं। नेक्स्ट यही डिफ्रेंशिएशन कॉनकेव और कॉन्वेक्स मिरर में पूछ सकता है, दो मार्क्स के लिए या तीन मार्क्स के लिए। आपको कभी भी डिफ्रेंशिएशन पूछा है तो दो आपको कॉलम डालकर उन दोनों के बारे में डिटेल में लिखना है। नेक्स्ट ये चैप्टर के अंदर एक बेहद इंपॉर्टेंट जो ये जो क्वेश्चंस है वो फाइव मार्क्स के लिए, जिसके हंड्रेड परसेंट आने के बहुत ही चांसेस हैं। तो क्वेश्चन है explain the experiment of refraction through a rectangular glass slab, आपको वो बताना है। सबसे पहले आपको डायग्राम उतारना है, फिर हर पार्ट के हिसाब से लिखना है, फिर उसके बारे में थियरी लिखना है कि लाइट किस तरह से रिफ्रैक्ट होती है ग्लास रेक्टेंगुलर ग्लास स्लैब के अंदर, और फिर रेयरर टू डेंसर मीडियम किस तरह से जाती है। ये क्वेश्चन बहुत बोलो तो बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको इसको हंड्रेड परसेंट प्रैक्टिस कर कर ही जाना है, ये क्वेश्चन आप मत छोड़िए। नेक्स्ट एक मार्क्स के लिए व्हाट इज़ मैग्निफिकेशन आपको पूछ सकता है, ओनली डेफिनेशन है, आप इजीली प्रैक्टिस कर सकते हैं। नेक्स्ट चैप्टर हमारे पास magnetic effects of electric current six marks के लिए थियरी पार्ट है। इसके अंदर जो क्वेश्चन टू मार्क्स के लिए पूछ सकता है, why do not two magnetic lines of force intersect with each other, आपको बताना है, क्योंकि वहाँ पर एट दैट पॉइंट हम मैग्नेटिक फील्ड को हम बता नहीं सकते, विच इज़ नॉट पॉसिबल, आपको इस तरह से बताना है। Next what type of core use to make an electromagnets के वास्ते कौन सी कोर यूज़ करते हैं, सॉफ्ट आयरन आप बता सकते हैं वन मार्क्स के लिए। बहुत पूरा थ्योरेटिकल पार्ट है ये चैप्टर के अंदर। नेक्स्ट दो मार्क्स के लिए फ्लेमिंग्स राइट हैंड रूल आपको पूछ सकता है और इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन का आपको डेफिनेशन पूछ सकता है।
मैग्नेटिक फील्ड लाइंस क्या हैं, उनकी प्रॉपर्टीज़ क्या हैं, वो आपको पूछ सकता है दो मार्क्स के लिए। मैग्नेटिक फील्ड लाइंस उसके अंदर आपको दो स्टेटमेंट दे रहा है, उसको आपको अलग अलग से अच्छे तरीके से डिफाइन करना है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Next label diagram of simple electric motor हमने ऑलरेडी डिस्कस कर चुका है, आप ये क्वेश्चन ऑलरेडी हो चुका है, आप इसको हर एक बार देख लीजिए। तो नेक्स्ट इसके बाद जो क्वेश्चन है, precaution should be taken to avoid the overloading of domestic electric circuit, कि ये इसके वास्ते जो प्रिकॉशंस है वो आपको बताना है। यहाँ पर तीन पॉइंट है, तीन पॉइंट को आप डिस्कस कर लीजिए, अच्छे तरीके से लिख लीजिए, तीन मार्क्स आप इसको स्कोर कर सकते हैं। नेक्स्ट जो चैप्टर है fourth one sources of energy, three marks, environment related chapter, बहुत थ्योरी है, ईजिली आप स्कोर सकते हैं। ये गुड सोर्सेज ऑफ एनर्जी की कैरेक्टरिस्टिक्स क्या हो सकते हैं, ये फोर हैं, आपको बताना है। How are fossil fuel form होते हैं, उनके इफेक्ट्स क्या हो सकते हैं वो बताना है। सोलर एनर्जी किसे कहते हैं, उनके फंक्शंस क्या हैं आपको बताना है। नेक्स्ट विंड एनर्जी मेरिट्स और डीमेरिट्स आपको बताने हैं, ये क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट हैं। Next major constituent of biogas और उसके अंदर उस परसेंटेज में बताना है आपको, 75% मीथेन और बाकी की गैसेस बताना है। फिर जो इसके बाद जो नेक्स्ट जो चैप्टर है human eye and the colourful world, five marks के लिए, इसके अंदर आपको सिर्फ पार्ट्स आपको देगा, आपको फंक्शन बताना है, ताकि आप इजीली आपको वन मार्क्स ए बी सी कर कर आपको बीट में पूछेगा। रेटिना उसका फंक्शन क्या है, कोरोना, नेक्स्ट पुपिल और सिलियरी मजिल्स और ऑप्टिक नर्व्स, इसके बारे में आपको वन मार्क्स के लिए, तीन मार्क्स के लिए इस तरह से क्वेश्चन पूछ सकता है। Next defects of vision two marks के लिए हंड्रेड परसेंट एक क्वेश्चन पिक ही करेगा, इसके अंदर से पिकअप कर सक करता है एग्जामिनर, तो वो मायोपिया हो सकता है, हाइपरमेट्रोपिया हो सकता है, लेकिन चांसेस हाइपरमेट्रोपिया और एसिड एसिडमेटिज्म इन दोनों के बहुत ज़्यादा है। नेक्स्ट टिंडॉल इफेक्ट एक्सप्लेन करना है, वन मार्क्स के लिए थ्योरी बिट आ सकता है आपको या एमसीक्यूज में आ सकता है। नेक्स्ट वाई डू स्टार्स ये ब्लिंक या ट्विंकल्स और why do not planets twinkle. Next ये फाइव मार्क्स के लिए ए बी सी डी कर कर या फोर मार्क्स के लिए ए बी सी डी कर कर आपको ये बीट पूछ रहा है। ए के अंदर आपको stars, why do stars blink, why do not planets twinkle, इस तरह से पूछेगा। और व्हाट इज़ ये, ये पूछ सकता है आपको। Next what is double displacement reaction, आपको एग्जांपल देना है, एक मार्क्स के लिए ये क्वेश्चन आ सकता है, आप इसको प्रैक्टिस कर लीजिए। Next what is corrosion, what is rancidity या differentiation between corrosion and rancidity, two marks के लिए आपको क्वेश्चन पूछेगा, आप इसको अच्छे से प्रैक्टिस कर लेके जाइए। फिर रेस्पिरेशन को हम एक्सोथर्मिक रिएक्शन क्यों कंसिडर करते हैं, आपको एक्सप्लेन करना है कि इक्वेशन के ज़रिए डिटेल से आप एक्सप्लेन कर लीजिए, दो मार्क्स आपके हाथ में आ जाएंगे। फिर नेक्स्ट जो है plaster of Paris, very most important question है। Plaster of Paris should be stored in moisture free container, why explain करना है आपको। इसके अंदर मेन जो इक्वेशन आती है वो आपको बताना कंपलसरी है। नेक्स्ट यूजेस ऑफ वॉशिंग सोडा 100% यूजेस तो आएंगे ही, 2 मार्क्स के लिए वॉशिंग सोडे पूछ सकता है <coughs> या बेकिंग सोडा पूछ सकता है, नहीं तो और एक क्या पूछ सकता है, बेकिंग सोडा के यूजेस क्या हैं वो आपको पूछ सकता है 2 मार्क्स के लिए। Next chemical equation between plaster of Paris and water, वो भी पूछ रहा है कभी-कभी 2 मार्क्स के लिए, आप प्रैक्टिस कर लीजिए। या यूजेस ऑफ प्लास्टर पेरिस ये पूछ रहा है, आप प्रैक्टिस कर लीजिए। Next metals and non metals जो चैप्टर है 6 मार्क्स के लिए वो हम पढ़ेंगे। तो फर्स्ट इसके अंदर जो क्वेश्चन आ रहा है वो सिर्फ आपको सिर्फ घुमा कर आ रहा है क्वेश्चन, यानी अब आपको एक एक्स नॉन मेटल आपको कंसिडर करना है, उसके अंदर Y and Z different natural substance हैं, Z is a good conductor of electricity, X Y Z को आपको आइडेंटिफाई करना है, तो वह आप एलिमेंट्स की प्रॉपर्टीज़ के हिसाब से ले सकते हैं। ये इस तरह से क्वेश्चन आएगा। फिर इलेक्ट्रोलाइटिक रिडक्शन किसे कहते हैं, फिर आपको उसको एक्सप्लेन करना है 3 मार्क्स के लिए, ये क्वेश्चन पूछ सकता है। नेक्स्ट आपको डिफ्रेंशिएशन 2 मार्क्स के लिए पूछ सकता है कि रोस्टिंग और कैल्सिनेशन में डिफ्रेंशिएशन क्या है और या दोनों का डेफिनेशन आपको डिफाइन करना है। फिर इसके बाद जो इम्पोर्टेंट चीज़ है आपको मिनरल, ओर और गैंगवा तीनों के टर्म्स को आपको डिफाइन करना है। ये तीन मा-, तीन मार्क्स के लिए फर्स्ट सेकंड थर्ड आपको पूछ सकता है, आपको ये सिर्फ डेफिनेशन लिखना है। नेक्स्ट केमिस्ट्री के अंदर कार्बोनेट्स कंपाउंड 6 मार्क्स के लिए चैप्टर आता है। कैटिनेशन तो हर एग्जाम में रिपीटेड क्वेश्चन है और फिक्स है, 1 मार्क्स के लिए आपको पूछ सकता है। और दूसरा क्या है बोले तो आइसोमेरिज्म किसे कहते हैं वो पूछ सकता है, या डिफाइन स्ट्रक्चरल आइसोमेरिज्म, दोनों भी एक ही हैं, आप इसको बताना है। नेक्स्ट सैचुरेटेड और, और अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन्स के बीच में डिफ्रेंशिएशन, हर एग्जाम में यही क्वेश्चन रिपीट होता है, कैटिनेशन और इन दोनों के डिफ्रेंशिएशन, तो आपको ये प्रैक्टिस कर लेके जाना है। नेक्स्ट आपको इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर उतारना है, वो इसमें से कार्बन टेट्रा क्लोराइड सी सी एल फोर या कार्बन डाइऑक्साइड वो हो सकता है, आप इसको प्रैक्टिस कर लेके जाइए। 2 मार्क्स के लिए कभी कभार पूछ रहा है। स्ट्रक्चरल आइसोमो, आइसोमर्स और आइसोमेरिक स्ट्रक्चर ऑफ ब्यूटेन, ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगर, अगर एग्जाम का पेपर अगर डिफिकल्ट आएगा तो ये क्वेश्चन 100% पूछेगा ही पूछेगा। फिर इसके बाद, इसके बाद आपको फंक्शनल ग्रुप और उनका नॉमेनक्लेचर किस तरह से होता है वो आपको बताना है। क्लोरोप्रोपेन के आपको टोटल आपका एग्जांपल देकर आपको उसको टोटली आपका उसका स्ट्रक्चर उतारना है, या ब्रोमोप्रोपेन, प्रोपोनॉल या प्रोपेन को सा भी आपको पूछ सकता है, आप इसको प्रैक्टिस कर लेके जाइए।
फिर व्हाट इज़ एस्टेरिफिकेशन रिएक्शन, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट रिएक्शन है, नेम रिएक्शन और ज़्यादा आने के चांसेस हैं 3 मार्क्स में ये। Next periodic classification of element 3 marks में केमिस्ट्री में इंपॉर्टेंट चैप्टर है। इसके अंदर आपको डोबरेनर्स लॉ ऑफ ट्रेड पूछ सकता है डेफिनेशन, और दूसरा क्या पूछ सकता है, A and B are two elements have similar properties, तो आपको इस तरह से थोड़ा फिरा कर क्वेश्चन पूछेगा, वो आपको बताना है। नेक्स्ट है atomic number of two elements and X and Y दिया गया है, उनके इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन आपको वो उनके एटॉमिक नंबर आपको बताने हैं। उसके बाद जो नेक्स्ट जो क्वेश्चन आता है रीज़न बताने हैं आपको फर्स्ट सेकंड करके केमिकल प्रॉपर्टीज़ ए ग्रुप में और पीरियड्स में किस तरह से डिफर करती हैं वो आपको बताना है। जो नेक्स्ट जो बायोलॉजी हम स्टार्ट करने जा रहे हैं तो बायोलॉजी बहुत ही इजी और स्कोरिंग पार्ट है, आप उसको डायरेक्टली बाई हार्ट तो कर लीजिए या इसको अच्छे से समझ लीजिए क्योंकि ये थियोरेटिकल पार्ट है। केमिस्ट्री और फिजिक्स के ये के मुकाबले में यहाँ पर आपका स्कोरिंग बहुत ज़्यादा मैटर करता है। तो फर्स्ट चैप्टर है लाइफ प्रोसेसेस 6 मार्क्स के लिए। इसके अंदर व्हाट इज़ इमल्सिफिकेशन, इसके सिग्निफिकेशन क्या है, ये आपको 1 मार्क्स के लिए आपको ये क्वेश्चन पूछेगा। स्मॉल इंटेस्टाइन किस तरह से डिज़ाइन किया गया है अब्जॉर्ब डाइजेस्टेड फूड अब्जॉर्ब करने के लिए, आपको बताना है, ये 2 मार्क्स के लिए है। नेक्स्ट इसके बाद इंपॉर्टेंस ऑफ फोटोसिंथेसिस आपको बताने हैं, ये 2 मार्क्स के लिए पूछ रहा है क्योंकि इसकी इंपॉर्टेंस बहुत ज़्यादा है प्लांट्स के अंदर। Next important component of blood, उनके फंक्शन क्या है, plasma, red blood cells, RBC, WBC और ब्लड प्लेटलेट्स आपको बताने हैं। नेम, नेम लीजिए 1 मार्क्स के लिए और उनके फंक्शन बता दीजिए और 2 मार्क्स मिलेंगे, टोटल 3 मार्क्स। फिर नेक्स्ट यहाँ पर आपको एक एमसीक्यूज़ में एक ये जोड़ी के टाइप में मैच द फॉलोइंग टाइप में आपको एक क्वेश्चन पूछेगा, आपको सिर्फ उन दोनों उनको सिर्फ मिलाकर आपको salivary amylase, pepsin, bile juice, lipases आपको उनके फंक्शन दे के आपको करेक्ट जोड़ी लगाना है। नेक्स्ट चैप्टर 2 आता है control and coordination, 5 marks theory है। इसके अंदर रिफ्लेक्शन एक्शन और रिफ्लेक्स आर्क दोनों को आपको डिफाइन तो करना है या इन दोनों के बीच में डिफ्रेंशिएशन तो पूछ, पूछेगा। उसके बाद ग्रोथ प्रमोटिंग फाइटो हार्मोन्स किसे कहते हैं, ताकि वो जो प्लांट्स में होते हैं auxin, gibberellin, cytokinin, abscisic acid, acid, acid. तो कंपलसरी ये चारों में से एक हार्मोन के बारे में 2 मार्क्स के लिए एक क्वेश्चन 100% पूछता ही पूछता है, फिक्स पूछता है। उनके फंक्शंस तो पूछता है, पूछता है या प्लांट में उनका रोल क्या है वो पूछेगा। नेक्स्ट आपको 1 मार्क्स के लिए एक क्वेश्चन पूछ रहा है फोटोट्रॉपिज्म, जियोट्रॉपिज्म, हाइड्रोट्रॉपिज्म, कीमोट्रॉपिज्म, चारों में से एक डेफिनेशन पूछ रहा है। आप उनको फोटो बोले तो लाइट, जियो बोले तो अर्थ, हाइड्रो बोले तो वाटर, कीमो बोले तो केमिकल सब्सटेंसेस। तो what are the secretions of pituitary glands, mention their functions, वो आपको बताने हैं।
फिर एड्रिनल ग्लैंड्स, उनके हार्मोन क्या है, उनके फंक्शन क्या है, वो आपको बताना है। Why is the use of iodise salt is advisable, वो, वो बताना है। सम पेशेंट्स डायबिटिक को, को इंजेक्शन इंसुलिन दिया जाता है, वो किस क्यों दिया जाता है वो आपको बताना है। ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। फिर इसके बाद हम आगे बढ़ते हैं, पॉन्स, सेरिबलम, सेरिब-, सेरिब्रम और सेरिबलम, आपको यहाँ पे नेमिंग दिया जा रहा है, उनके फंक्शंस आपको यहाँ पर दिए गए हैं, आपको वो लिखना है। Next chapter our environment 2 marks के लिए theory environment related, what is biomagnification आपको पूछ सकता है और ये 100% आ रहा है, ये 3 मार्क्स के लिए है बोले तो सबसे पहली चीज़ तो आपको इसका डेफिनेशन लिखना है, फिर एग्जाम्पल लिखना है, फिर आपको एक फूड चेन बताना है, उनका कॉन्स्ट-, ये कंसंट्रेशन किस तरह से होता है। फिर नेक्स्ट व्हाट इज ओजोन, उसके इफेक्ट्स एनी इकोसिस्टम पे किस तरह से होते हैं, वो 2 मार्क्स के लिए क्वेश्चन पूछ रहा है। इसके बाद एक डेफिनेशन पूछ रहा है बायोडिग्रेडेबल और नॉन बायोडिग्रेडेबल सब्सटेंस के बीच में 2 कॉलम डालकर इन दोनों का डेफिनेशन और उनके एग्जाम्पल लिखना है। नेक्स्ट ओजोन लेयर के डिप्लेशन के कॉन्सिक्वेंसेस क्या हैं आपको बताना है 2 मार्क्स के लिए। फिर इसके बाद लास्ट चैप्टर, अभी इसके बाद जो चैप्टर है how do organism reproduce 5 marks के लिए है ये chapter. What is vegetative propagation, उसके एडवांटेजेस क्या हैं वो आपको बताने हैं। इसके बाद what is pollination, types of pollination आपको बताने हैं, उनके बारे में डिटेल पूछ रहा है। नेक्स्ट सस्टे-, नेक्स्ट 3 मार्क्स के लिए चैप्टर है sustainable management of natural resources, उसमें रेन वाटर हार्वेस्टिंग का डेफिनेशन, यूट्रोफिकेशन बहुत इंपॉर्टेंट है, वो लिखना है आपको definition. Next what was Chipko आंदोलन, उसके बारे में आपको लिखना है, उसके बारे में 2 मार्क्स के लिए। नेक्स्ट ग्रीन हाउस गैसेस क्या हैं, उनका इंक्रीजिंग से इन्वायरमेंट पे किस तरह से इफेक्ट पड़ता है, ये इन्वायरमेंट रिलेटेड क्वेश्चंस हैं, ये पूछ सकता है ज़्यादातर। नेक्स्ट चैप्टर है 6-1 हेरिडिटी एंड एवोल्यूशन 6 मार्क्स के लिए। रिप्रोडक्शन लीड्स टू वेरिएशन हाउ आपको डिटेल में बताना है 2 मार्क्स के लिए। Next formation of new species is a gradual changes over long period, ये, ये यहाँ पर आपको डेफिनेशन दिया गया है 1 वर्ड में, ये मेन जो टर्म है वो बताना है, वो स्पेशिएशन है। नेक्स्ट मेंडल एक्सपेरिमेंट में जो 2 कॉन्ट्रास्टिंग कैरेक्टर्स लिए वो किस क्यों लिए है, उनका फिनोटाइप और जीनोटाइप रेशियो आपको बताना है F one F two generation में। नेक्स्ट आपको पी प्लांट में कॉन्ट्रास्टिंग कैरेक्टर को बताना है, वो ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है 3 मार्क्स के लिए। नेक्स्ट व्हाट इज स्पेशिएशन, उसके 4 फैक्टर्स आपको बताने हैं। नेक्स्ट जो क्वेश्चन आ रहा है how is the sex of a child determine in human beings, ये 100% आने के चांसेस हैं 3 मार्क्स के लिए। तो पहले तो आपको क्रोमोसोम्स एक्स एक्स और एक्स वाई के बारे में बताना है, फिर इनको क्रॉस कराना है तो आपको डिटेल में आ जाएगा। तो ये क्रॉस बार का जो डायग्राम है आपको अच्छे तरीके से उतारना है। फिर एनालॉगस एंड होमोलॉगस ऑर्गन्स में डिफ्रेंशिएशन पूछ रहा है एग्जाम्पल के साथ। पहले तो डेफिनेशन, फिर दोनों के एग्जाम्पल लिख लीजिए, तीन मार्क्स या दो मार्क्स के लिए आ सकता है डायग्राम। तो ये तो थे इतने इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चन हैं, स्कोरिंग के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं। आप इसको पढ़ लीजिए, जो जो बताए गए हैं उस, उस पर ये फॉलो कीजिए, आप इजीली इसके अंदर से अच्छे तरीके से स्कोर कर सकते हैं। और इससे पहले का वीडियो नहीं देखे हैं तो इस डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दिया गया है, वो वीडियो को देखिए। इस वीडियो को खूब खूब शेयर कीजिए ताकि जो बच्चे जो नहीं पढ़ सकें, जिनको नहीं मालूम किस तरह से पढ़ना है, वो ये देखकर पढ़ सकें और उनका साइंस में अच्छे तरीके से वेल स्कोर हो जाए। और पेपर इजी भी आया तो स्कोर बहुत ज़्यादा भी हो सकता है, ताकि वो अच्छे से उनका परसेंटेज इंक्रीज़ हो सके। Thank you.